Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 8.2 से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के फोर्थ पार्ट को सॉल्व करना सिखाऊंगी। बेटे जैसे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का तीसरा, चौथा और पांचवा पार्ट सभी बच्चों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। यूट्यूब की ज़्यादातर वीडियो लेंथी होने की वजह से बच्चे कंफ्यूज भी रहते हैं। तो बेटे यहाँ पर मैं आपको शॉर्ट टाइमिंग में रीज़न के साथ ये सारे ही पार्ट सॉल्व करने सिखाऊंगी। हर वीडियो में एक पार्ट समझाऊंगी, तो आप playlist से जाकर सभी पार्ट इजीली सीख सकते हो। तो बेटे मेरी एक बात को ध्यान से समझना कि इन सभी क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करने के लिए आपको ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज टेबल का लर्न होना ज़रूरी है, पर बेटे ज़्यादातर बच्चे इस टेबल को लर्न नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर एक वीडियो डाली है जिसमें बिना लर्न किए एग्ज़ाम में आप इस टेबल को किस तरह से बनाओगे मैंने मेथड सिखाया है। तो इस वीडियो को आप जाकर वहाँ से ध्यान से सीखना। तो पहले बेटे आपको सभी वैल्यूज़ को यहाँ पर पुट करना है। साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है? One by two. Tan forty five की वैल्यू होती है वन, माइनस का sign as it is. Cosec sixty की वैल्यू क्या होती है? ये है कॉसेक्स और सिक्सटी की value two by root three. तो यहाँ पर लिख दिया मैंने टू बाई रूट थ्री। अब ऐसे ही सेक थर्टी की वैल्यू क्या होती है? टू बाई रूट थ्री, बीच में प्लस का साइन। कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है? वन बाई टू, बीच में प्लस का साइन। कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है यहाँ से वन। बेटे वैल्यूज़ को पुट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर इस इतने पार्ट का और इस इतने पार्ट का एलसीएम लेना है, यानी कि इस रूट वाली वैल्यू को एज इट इज़ रहने देना है, यहाँ पर भी, ऊपर भी और नीचे की साइड भी। तो बेटे ज़्यादातर बच्चों को एलसीएम लेने का भी मेथड नहीं आता है, तो एलसीएम लेना भी सिखाती हूँ। देखो पहले इस ऊपर वाले पार्ट का एलसीएम लोगे तो यहाँ पर वन है, वन में डेनोमिनेटर में अपने पास से वन लगा दोगे तो टू और वन का एलसीएम क्या होता है? टू होता है। टू और वन का एलसीएम आया टू। तो इस एलसीएम वाले टू को आपने इनटू में रखना है एक बार इस पूरे के साथ, यानी कि वन बाई टू के साथ, फिर इसी एलसीएम वाले टू को एक बार रखना है वन बाय वन के साथ। तो यहाँ पर टू से टू कैंसिल होकर फर्स्ट वाले का आंसर आया वन, बीच में प्लस का साइन, डेनोमिनेटर के वन की कोई वैल्यू नहीं होती तो ये क्या हो जाएगा टू वन ज़ा टू। तो बेटे वन बाय वन का आंसर क्या आया था यहाँ पर टू। अब यहाँ पर है माइनस का sign, two by root three को एज इट इज़ लिख दो। अब ऐसे ही नीचे टू बाय रूट थ्री को एज इट इज़, बीच में प्लस का साइन। अब यहाँ पर वन में डेनोमिनेटर में वन लगा दो, सेम एलसीएम लेने का मेथड है, टू और वन का एलसीएम रहेगा टू। इस एलसीएम वाले टू को एक बार वन बाई टू के साथ रखो इनटू में, इसी एलसीएम वाले टू को इनटू में एक बार वन बाय वन के साथ रखो जैसा ऊपर किया था। तो यहाँ पर टू से टू कैंसिल हो गया, आया यहाँ पर वन, डेनोमिनेटर के वन की कोई वैल्यू नहीं है तो ये क्या हो जाएगा? टू वन ज़ा टू। अब इसे सॉल्व कर लो यहाँ पर। कैसे? वन प्लस टू क्या हो जाएगा? थ्री बाई टू, बीच में माइनस का साइन, ये होगा two by root three as it is. अब ऐसे ही नीचे two by root three as it is, बीच में प्लस का साइन, वन प्लस टू क्या हो जाएगा? थ्री बाई टू। अब बेटे यहाँ पर आपको फिर से एलसीएम लेना है, यानी कि इस वाले पार्ट का और इस वाले पार्ट का दोनों का एलसीएम लेना है, पहले ऊपर का फिर नीचे का। तो टू रूट थ्री का एलसीएम क्या रहेगा? टू रूट थ्री। ठीक बेटे, इस टू रूट थ्री को, इस टू रूट थ्री को इंटू में एक बार थ्री बाई टू के साथ रखो, इसी एलसीएम को यानी कि टू रूट थ्री को एक बार इंटू में टू बाई रूट थ्री के साथ रखो। तो यहाँ पर टू से टू कैंसिल हो जाएगा। फर्स्ट वाले का आंसर क्या आएगा? थ्री रूट थ्री, बीच में है माइनस का साइन, यहाँ पर रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर। अब ऐसे ही नीचे की साइड एलसीएम लेना है, रूट थ्री और टू का एलसीएम क्या होगा? Two root three, two root three को एक बार इस पूरे के साथ इंटू में यानी कि टू बाय रूट थ्री के साथ, फिर टू रूट थ्री को इंटू में एक बार थ्री बाय टू के साथ। तो यहाँ पर रूट से रूट कैंसिल, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पर लिख दो फोर, बीच में है प्लस का साइन, यहाँ पर टू से टू कैंसिल, ये क्या होगा? थ्री रूट थ्री। तो बेटे दोनों के ही डेनोमिनेटर सेम है, यानी कि इस ऊपर वाले पार्ट का और नीचे वाले पार्ट का, ये दोनों डेनोमिनेटर सेम है, तो ये आपस में एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो बचेगा क्या यहाँ पर? Three root three minus four upon में four plus three root three. अब बेटे एक तरह से यहाँ पर ये आंसर आ गया है, पर बेटे डेनोमिनेटर में कभी भी रूट की वैल्यू नहीं रखते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे कि इस पूरे को रैशनलाइज करेंगे, जिससे कि हमें A square minus B square का फॉर्मूला मिल जाए, जिससे कि रूट से रूट आपस में कैंसिल हो जाए और डेनोमिनेटर में सिर्फ हमारे पास सिंगल डिजिट का नंबर आ जाए। क्या करेंगे, इस पूरी वैल्यू को रैशनलाइज ताकि A square minus B square का फॉर्मूला मिल जाए और रूट से रूट कैंसिल हो जाए और डेनोमिनेटर में सिंगल डिजिट का नंबर आ जाए। तो बेटे रैशनलाइज करने का मतलब क्या होता है, three root three minus four Four plus three root three को एज इट इज़ लिखा रहने दिया। ये जो नीचे वाला नंबर है इसे इंटू में ऊपर और नीचे माइनस में लिख दो, यानी कि ये हो जाएगा four minus three root three, यहाँ पर भी हो जाएगा four minus three root three. इतनी बात समझ में आ गई। रैशनलाइज में ये जो डेनोमिनेटर में नंबर दिया है ऊपर और नीचे साइन चेंज करके मैंने इसे इंटू में लिख दिया। अब यहाँ पर इन दोनों ही वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करना है, यानी कि थ्री रूट थ्री को एक बार इससे और माइनस फोर को फिर एक बार इससे। इसको इजी कर कर लिख देती हूँ कैसे, जैसे कि थ्री रूट थ्री को एक बार मल्टीप्लाई करना है four minus three root three से, फिर इस माइनस फोर को मल्टीप्लाई करना है four minus three root three से। ठीक बेटे, अब यहाँ पर बेटे वही a plus b a minus b का फॉर्मूला आ गया। ध्यान से देखो, यहाँ पर भी फोर, यहाँ पर भी फोर, यहाँ प्लस, यहाँ माइनस, यहाँ पर थ्री रूट थ्री है, यहाँ पर भी थ्री रूट थ्री है, तो ये कौन सा फॉर्मूला बना, ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी कि ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, a square minus b square का। तो पहले ऊपर के वैल्यू को सॉल्व कर लेते हैं, या नीचे वाली भी हैंड टू हैंड लिख देती हूँ। ये हो जाएगा ए यानी कि फोर का स्क्वायर माइनस बी क्या होगा, थ्री रूट थ्री का स्क्वायर। अब इसे सॉल्व करोगे ध्यान से बिल्कुल, थ्री रूट थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करना है। ठीक बेटे, तो single digit number single digit से होगा, ये क्या हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, रूट थ्री यहाँ पर एज इट इज़ रहेगा। अब बीच में है माइनस का साइन, अब मल्टीप्लाई करना है थ्री रूट थ्री को माइनस, अभी माइनस का साइन मत लगाओ, थ्री रूट थ्री से, तो थ्री थ्री से क्या होगा नाइन, और रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा सिंगल थ्री, तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पर लिख दोगे ट्वेंटी सेवन। अब बीच में है माइनस का साइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। अब इस माइनस फोर को, यानी कि इस माइनस फोर को मल्टीप्लाई करना है किससे, माइनस थ्री रूट थ्री से, तो फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, माइनस माइनस क्या होंगे यहाँ से प्लस ट्वेल्व, और बचेगा क्या रूट थ्री। बेटे माइनस करना भी बता रही हूँ, फोर का स्क्वायर क्या होगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। अब थ्री और रूट थ्री के होल स्क्वायर को कैसे सॉल्व करोगे, थ्री रूट थ्री का होल स्क्वायर का मतलब है थ्री पर भी स्क्वायर है और रूट थ्री पर भी स्क्वायर है, तो थ्री का स्क्वायर क्या होगा नाइन, और रूट थ्री का स्क्वायर क्या होगा सिंगल थ्री, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। यहाँ पर लिख दोगे ट्वेंटी सेवन, तो सिक्सटीन में से ट्वेंटी सेवन गए, बचा माइनस इलेवन। अब ऊपर का सॉल्व कर लो, आ, ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू आपस में प्लस हो जाएंगी, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस होकर ट्वेंटी फोर रूट थ्री। अब माइनस ट्वेंटी सेवन और माइनस सिक्सटीन क्या होगा, minus minus plus minus forty three. इतनी बात समझ में आ गई बेटे। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि डेनोमिनेटर में माइनस आ गया है तो माइनस को रिमूव करना पड़ेगा यहाँ से। तो माइनस को रिमूव करने के लिए आप क्या करोगे कि पहले, पहले इसको इस तरह से लिख लो, माइनस फोर्टी थ्री प्लस का नंबर है ये, plus twenty four root three minus में इलेवन। तो बेटे यहाँ पर आप क्या करोगे कि माइनस को रिमूव करने के लिए मैंने यहाँ पर क्या किया कि माइनस को कॉमन ले लिया, यानी कि माइनस फोर्टी थ्री को पहले लिख दिया, यानी कि इस माइनस को कॉमन ले लिया और आपस में माइनस से माइनस को कैंसिल कर दिया। तो यहाँ पर क्या बचेगा हमारे पास, अब जब माइनस कॉमन लिया है तो ये प्लस की वैल्यू भी माइनस के अंदर चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या बचेगा, forty three minus twenty four root three upon में इलेवन। बेटे मैंने अभी बताया था कि डेनोमिनेटर में माइनस नहीं रखेंगे, तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि माइनस को कॉमन लिया, ठीक। तो ये माइनस फोर्टी थ्री को ऐसे ही लिखा और प्लस की जो वैल्यू थी यहाँ पर ये प्लस में था, ये किस में कन्वर्ट हो गई है, माइनस में कन्वर्ट हो गई, और तो यहाँ पर माइनस से माइनस आपस में कैंसिल हो गया। आंसर क्या आएगा, forty three minus twenty four root three by eleven. तो बेटे ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, मैंने बिल्कुल रीज़न के साथ समझाया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई है तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक भी करना।